हेलो दोस्तों, झारखंड बोर्ड के कक्षा आठवीं की वार्षिक परीक्षा 2020 का विषय गणित का आंसर की आपको बताने वाले हैं, साथ ही आपका सोल्यूशन भी बताने वाले हैं। तो सभी छात्र जल्दी जल्दी अपने आंसर की को मैच कर लो और पता कर लो कि आपका गणित में कितना आंसर आपका सही है और कितना आंसर आपका गलत है। तो स्वागत है आपका ABC coaching यूट्यूब चैनल में। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वार्षिक परीक्षा 2020 कक्षा आठ विषय गणित। तो चलिए दोस्तों इसका क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है कि सात का व्युत्क्रम होगा। तो आप स्क्रीन पर ध्यान दीजिएगा कि व्युत्क्रम का जो मतलब होता है वो उल्टा होता है। तो सात के नीचे मेरा कितना छिपा होता है, तो सात के नीचे मेरा छिपा हुआ है एक, तो इसको हम उल्टा करेंगे तो कितना आंसर हो जाएगा, वन बटा सात हो जाएगा, यानी कि एक बट्टा सात हो जाएगा, जो कि आपका आंसर नंबर एक हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि 900 का वर्गमूल होगा। तो वर्गमूल जब निकालते हैं 900 का तो इसका आंसर आता है 30, जो कि आपका आंसर नंबर तीन हो जाएगा, तो सॉरी तीन हो जाएगा, जो कि 30 हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कहता है कि एक हज़ार का घनमूल होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए कि एक हज़ार का घनमूल हम करते हैं, इसको गुणनखंड करते हैं तो दस बार मेरा दस जो है तीन बार आता है, यानी कि ये जो है दस मेरा आंसर हो जाएगा आपका घनमूल। ठीक है, जो कि आपका दो नंबर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि x पर पावर जीरो का मान होगा। तो x पर पावर जीरो का मान जो होता है वो एक के बराबर होता है, जो कि आपका तीन नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उनचालीस का व्यापक रूप होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा उनचालीस को जो है हम लिख सकते हैं तीस प्लस नौ। अब तीस को हम लिख सकते हैं दस गुना तीन प्लस नौ। तो देखिए आपका व्यापक रूप ये हो जाएगा, जो कि दस दस गुना तीन प्लस नौ हो जाएगा, यानी कि दस गुना तीन जोड़ नौ आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका तीन नंबर में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कहता है कि पंद्रह एम, देखिएगा पंद्रह एम माइनस पाँच एम स्क्वायर एवं छः एम स्क्वायर माइनस तेरह एम का योगफल होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि पंद्रह एम माइनस पाँच M plus six M square minus तेरह एम जो आपका दिया हुआ है, इसमें कहता है योग करने के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए कि एम और एम वाले को एक साथ कीजिए, स्क्वायर और स्क्वायर वाले को एक साथ कीजिएगा। तो पंद्रह एम में तेरह एम को घटाएंगे तो मेरा कितना हो जाएगा, टू एम आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पाँच एम स्क्वायर यहाँ पे दिया है छः एम स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे पाँच एम में माइनस है और सिक्स एम में जो है आपका प्लस है। तो यहाँ पे प्लस माइनस हमें देखना है कि कौन सा बड़ा है, तो सिक्स एम वाला बड़ा है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा। और उसके बाद छः में पाँच को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक एम स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि इसका हम सही रूप में लिखेंगे तो M square plus two M हो जाएगा, जो कि आपका एक नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कहता है कि थ्री एक्स प्लस तीन में से तीन एक्स माइनस एक को घटाने पर प्राप्त होगा। तो यहाँ पे देखेंगे स्क्रीन पर देखिए कि three x plus three minus, आपको यहाँ ब्रैकेट शुरू करना है, उसके बाद थ्री एक्स माइनस वन का ब्रैकेट बंद करते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि three x plus three plus minus क्या हो जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट के अंदर जो थ्री एक्स के पास है तो वहाँ पे वहाँ प्लस छिपा हुआ है, तो यहाँ पे प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, तो three x minus minus plus तो वन हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। देखिएगा थ्री एक्स और थ्री एक्स मेरा कट जाएगा, तो यहाँ पे तीन और एक क्या हो जाएगा चार हो जाएगा, जो कि आपका आंसर नंबर तीन में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, कहता है A square minus two A B plus B square का गुणनखंड है, तो इसको हम गुणनखंड करेंगे या इसका आपको पता होगा कि इसका सूत्र जो होता है A square minus two A B plus B square का सूत्र होता है A plus B into A minus B, जो कि आपका तीन नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इक्यानवे वाई क्यू भागा तेरह वाई का भागफल है, तो देखिए इसको भाग देना है, तो हम इस तरह लिख सकते हैं कि इक्यानवे वाई क्यू को लिख सकते हैं इक्यानवे गुना वाई गुना वाई गुना वाई भागा देना है आपका तेरह गुना वाई से, ठीक है। तो देखिएगा तेरह सत्ते इक्यानवे, मेरा तेरह से सात इक्यानवे जो है वो सात बार में कट गया, एक वाई और वाई जो है मेरा कट रहा है, तो बचा कितना टू वाई, यानी कि वाई इंटू वाई बराबर कितना हो गया वाई स्क्वायर, तो सात से गुना करते कितना होता है सेवन वाई स्क्वायर, जो कि आपका आंसर नंबर तीन हो सॉरी दो हो जाएगा, ठीक है, सेवन वाई स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि टू एक्स माइनस वन बराबर तीन में एक्स का मान होगा, तो आप देखते रहिए कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि टू एक्स माइनस वन बराबर कितना थ्री, तो हम लिख सकते हैं टू एक्स बराबर थ्री प्लस वन, क्योंकि ये जो माइनस वन है बराबर इस पर आने के बाद क्या हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं टू एक्स बराबर कितना, यहाँ पे तीन और एक चार, तो लिख सकते हैं एक्स बराबर कितना चार बटा दो। देखिए क्योंकि यहाँ पे देखिए टू एक्स जो है वो एक्स के साथ गुणन है, तो इस पार आके क्या हो जाएगा भाग हो जाएगा, तो हम कटाते हैं दो दूनी कितना कितना हो जाएगा आपका दो दूनी चार, तो ये आपका दो आंसर हो जाएगा, जो कि आपका तीन नंबर में आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि संख्या x और पांच का योग बारह है तो समीकरण होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा x में हमको पांच जोड़ने कहता है तो आपका योग जो होता है यानी टोटल मिला के बारह होता है, तो हम इस तरह लिख सकते हैं x प्लस पांच बराबर बारह, जो कि आपका समी आंसर नंबर तीन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक फ्रॉक का मूल्य चार सौ चालीस रुपया है, सेल में बीस परसेंट बट्टे की घोषणा की जाती है, इस फ्रॉक पर बट्टे की राशि क्या है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि चार सौ चार सौ चालीस रुपया मेरा अंकित मूल्य दिया हुआ है, चार सौ चालीस में जो आपका है कहता है कि बीस परसेंट यानी कि बीस बट्टा सौ, तो हम देखिए यहाँ पे कटाते हैं एक जीरो नीचे एक जीरो ऊपर और एक जीरो यहाँ और एक जीरो चार सौ चालीस का, देखिए चार चवालीस गुना दो जो बजाता है इसको हम करते हैं चवालीस गुना कितना अठासी रुपया, जो कि आपका आंसर नंबर तीन में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आठ केजी चीनी का मूल्य दो सौ चालीस है और तीन सौ तीस में कितनी केजी चीनी प्राप्त कर सकते हैं। तो अब आप यहाँ पे देखते रहिए, तो यहाँ पे देखिए कि आपका 200, चूंकि हम लिख सकते हैं कि 240 रुपये में 8 केजी आता है, 8 केजी चीनी आता है, तो एक रुपये में कितना हो जाएगा आठ बटा कितना 240, ठीक है। उसके बाद हम लिख सकते हैं कि तीन सौ में आठ बटा दो सौ चालीस गुना तीन सौ तीस, तो हम यहाँ पे कटा सकते हैं आठ तिया चौबीस यानी कि तीस बार में, ठीक है। अब ये तीस तिया कितना हो जाएगा, यानी कि तीस ग्यारह तिया तैतीस यानी कि ग्यारह, जो कि आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह के जी, ठीक है। आपका आंसर ये जो कि दो नंबर में है ग्यारह के किलोग्राम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, कहता है कि दी गई आकृति में x का मान होगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि त्रिभुज के बाह्य कोणों का योग 360 डिग्री होता है। तो देखिए ये सभी बाह्य कोण है, तो इसलिए लिख सकते हैं 140 डिग्री प्लस 120 डिग्री प्लस x बराबर 360 डिग्री। 140 और 120 को जोड़ते हैं तो मेरा आता है 260 डिग्री। तो हम इस तरह लिख सकते हैं कि 260 डिग्री प्लस x बराबर 360 डिग्री। तो इसलिए लिख सकते हैं x बराबर, जो कि यहाँ पे 260 जो है ये प्लस में, इस पर आके जाके बराबर के उस पर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो हो जाएगा x बराबर 360 डिग्री माइनस 260 डिग्री, तो इसलिए हम घटाएंगे तो कितना आता है 100 डिग्री, ठीक है, जो कि आपका एक नंबर में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन एक द्वि द्विमिमी यानी कि टू डी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शंकु, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं कि शंकु का जो निचली वाला भाग होता है वो गोलाकार होता है, इसलिए वो टू डी नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि चतुर्भुज की रचना के लिए कितनी भागों की मापों की आवश्यकता होती है, इसका आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा नहीं चार, ठीक है, क्योंकि चतुर्भुज के में चार भुजाएं होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, कहता है एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 88 सेंटीमीटर स्क्वायर और उसका एक विकर्ण 11 सेंटीमीटर और दूसरा विकर्ण का होगा, यानी कि दूसरा विकर्ण आपको ज्ञात ज्ञात करने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर वन बटा टू गुना पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण होता है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल जो दिया है वो 88 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, तो हम लिख सकते हैं 88 बराबर वन बटा टू गुना ग्यारह, क्योंकि ग्यारह जो है पहला विकर्ण है, दूसरा विकर्ण का हम मान लीजिए एक्स, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं, हम इसको हम गुना कर सकते हैं कि अट्ठासी गुना जब ग्यारह यहाँ पे इसको करते हैं तो ग्यारह बट्टा कितना होता है दो, तो इस पार आने के बाद क्या हो जाएगा दो ऊपर हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगी ग्यारह बराबर कितना एक्स, तो ग्यारह से हम अठासी कटाते हैं कितना आठ बार में, तो आठ गुना दो करते हैं कितना होता है आठ दूनी सोलह सेंटीमीटर, जो कि आपका दो नंबर आंसर है। दूसरा विकर्ण आपका सोलह सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक घनाभ जिसकी लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई एच है का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। तो देखिए घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है दो into L plus B into H, जो कि आपका तीन नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वर्ग अंतराल 20 25 की माप है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए कि सबसे बड़ा अंक क्या है 25 है, और सबसे छोटा अंक क्या है यहाँ पे एक मेरा 20 है, तो 20 सॉरी 25 में हमको 20 घटा देना है, आंसर कितना निकल जाता है 5, जो कि आपका आंसर नंबर चार हो जाएगा। यही आपका वर्ग अंतराल की माप हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि बिंदु P पाँच चार का x निर्देशांक का भुज है। तो यहाँ पे देखिएगा जो भुज हो जाएगा आपका पांच हो जाएगा और चार जो है वो कोटि कहलाता है, इसका आंसर आपका तीन नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन थे आपका सोल्यूशन के साथ आपका आंसर की आपको बता दिए हैं। इस तरह से हमने देखा कि प्रश्न सभी प्रश्न के आपका उत्तर ज्ञात हो गए हैं। तो आप अपने क्वेश्चन पेपर से आंसर को मिला लो और आप हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताओ कि आपका कितना आंसर सही है और कितना आंसर आपका गलत है। और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करो। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा दो ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक हमारे चैनल के साथ बने रहें। जय हिंद, जय भारत।